नमस्कार दोस्तों, मैं doctor B S Bhosale, M D homeopath, director of ASHA HOMEOPATHY। दोस्तों, आज जो वीडियो बनेगा इस वीडियो में दो तीन चीज़ें बताऊंगा। एक, हम आशा ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से एक वेब-, वेबिनार सीरीज चालू करने जा रहे हैं 16 जून से। और सेकेंड थिंग, आज मैं बातें करूंगा मेरे गुरु के रिलेटेड, मेरे गुरु doctor S K Dubey sir, doctor S K Dubey sir from Calcutta. दोस्तों, गुरु की बातें करने से पहले मैं उनका एक टैगलाइन बताता हूँ आपको। वो हमेशा कहते थे, पढ़ने लिखने से अच्छा है पढ़ते लिखते रहो, पढ़ने लिखने से अच्छा है पढ़ते लिखते रहो। ये टैगलाइन है ना, 20 साल पहले उन्होंने कही थी मुझको, आज तक उस टैगलाइन पे काम कर रहा हूँ। दोस्तों, दुनिया में गुरु बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अपने लाइफ में अपने माता-पिता अपने को जन्म देते हैं, माता-पिता जन्म देते हैं, उनका करते वो पूरा करते ही है। कॉलेज को, कॉलेज को पढ़ाना, स्कूल में पढ़ाना, शादी करना, सब कुछ माता-पिता करते ही है। लेकिन सही डायरेक्शन देने का काम कौन करता है पता है? सही डायरेक्शन देने का काम करता है अपना गुरु। जिसको गुरु लाइफ में अच्छा मिल गया ना, समझो उसकी लाइफ बन गई। बहुत सारे लोगों का प्रॉब्लम होता है कि गुरु नहीं होता है उनके लाइफ में। मैं खुद को बहुत ही लकी समझता हूँ और दिल से मेरे आज गुरु को मैं प्रणाम करता हूँ। जहाँ कहीं भी हो आप बहुत सुखी रहो sir, doctor S K Dubey sir. दोस्तों, थोड़े उनके बारे में मैं आपसे बातें करना चाहता हूँ आज। मेरा इंटर्नशिप खत्म हुआ 2000 में। मैं doctor J J Magdum homeopathic medical college का स्टूडेंट हूँ। बी एच एम एस उधर पास आउट किया। बेसिकली मेरे कॉलेज के टीचर भी बहुत अच्छे थे, उन्होंने बहुत अच्छा homeopathy का फाउंडेशन बना के लिया था। लेकिन कहीं ना कहीं एक बात थी, कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा था homeopathy के रिलेटेड। तो मैं सोचा कि मैं एलोपैथी प्रैक्टिस करूं, थोड़ा एलोपैथी प्रैक्टिस कर भी दिया शुरुआत में, लेकिन homeopathy सीखने की बहुत इच्छा थी, homeopathy का फाउंडेशन बहुत अच्छा था, तो क्या करें। तो मैं बहुत जगह गया मेरे homeopathy सीखने के लिए, लेकिन मुझको किसी ने, आ, कहीं, कहीं पे वैकेंसी नहीं थी और नहीं मिला मुझको चांस यहाँ पे। तो औरंगाबाद, औरंगाबाद में डॉक्टर एस के दुबे सर का एक सेमिनार था, डॉक्टर गर्दे सर ने वो पे रखा था। तो I am very thankful to doctor Garde sir, जिन्होंने और, आ, जिन्होंने सेमिनार ऑर्गेनाइज किया था दुबे सर का। वो सेमिनार टर्निंग पॉइंट हो गया, क्योंकि उस सेमिनार में I think उस टाइम में सर का एज होगा, अ, 70 तक एज होगा दुबे सर का। दुबे सर 70 के एज में स्टेज पे बैठ के हर एक ड्रग की एक्टिंग करके दिखाते थे।
और वो मुझे बहुत सही लगा। At the age of 70 asthma की एक्टिंग करके दिखाना किसी की बस की काम नहीं है, अंदर एक एक्टर ही चाहिए और बहुत, अ, लाइफ का बहुत तरी-, लाइफ, लाइफ का बहुत तजुर्बा भी चाहिए। दुबे सर का वो स्टेज पे उनका परफॉर्मेंस देख के, उनका सिखाने का तरीका देख के तो मैं तो एकदम फ्लैट हो गया। सोचा कि गुरु चाहिए तो ऐसा चाहिए लाइफ में जो कॉन्फिडेंस दे। जर्नी स्टार्ट हो गई, सर को फ़ोन किया, सर ने बुलाया, मैं और मेरा एक फ्रेंड हम लोग गए कलकत्ता में। और जैसे कलकत्ता में गए, सर की ओपीडी सुबह 7 बजे चालू होती थी, 7 से दोपहर के 12:30 बजे तक थी एक जगह पे, और दूसरी जगह पे एक ओपीडी थी शाम के 5 राउंड ओवर 4 बजे से 7-8 बजे तक। ये पूरे 2 सेशन में सर ओपीडी देखते थे, कम से कम डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, दो सौ पेशेंट रोज के थे। प्रिस्क्रिप्शन बहुत ही फास्ट था सर का, जैसे इंसान को देखते थे रेमेडी निकल, निकल, निकलती थी उनसे। बहुत सारे स्टूडेंट भी थे हमारे जैसे, कलकत्ता के स्टूडेंट थे, वहाँ की बंगाली भाषा थी, हमको समझ में नहीं आती थी, लेकिन समझने की कोशिश तो ज़रूर करते थे। सर लिखते थे ड्रग, लिखते थे ड्रग, और हमें हमेशा कन्फ्यूजन था कि सर एक मोमेंट में देखते ही सर कैसे ड्रग देते थे। सर को पूछा हमने, सवाल जवाब चालू हो गए। सर को पूछा, सर आप एक मोमेंट में इंसान को कैसे पहचानते हैं? सर का स्टेटमेंट सुनिए। सर ने कहा कि जैसे आप केस टेकिंग लेते हो ना, पूरे हिस्ट्री लेते हो, तो देखो कि उस इंसान की आंखों में क्या लिखा है। तो हम तो उस टाइम बच्चे थे, तो हम लोग इंसान की आंखों में जाके देखते थे और क्या दिखता था, वही कॉर्निया, वही रेटिना दिखता था, हमें कुछ दिखता नहीं था। तो सर को कहा हमने, सर कुछ नहीं दिख रहा है। सर ने कहा अगर homeopathy सीखनी है ना तो आंखों को देखो। कहा कि आंखों में तो क्या दिखता है? तो सर का स्टेटमेंट सुनिए, आंखों से ही गुजरते हैं जिंदगी के रास्ते, आंखों से ही गुजरते हैं जिंदगी के रास्ते। अगर जिंदगी देखनी है, दिखनी है ना किसी इंसान की, उसकी आंखों में झांक के देखो, पूरा इंसान समझ में आएगा। बस वो एक फॉर्मूला बन गया कि आंखों से ही जिंदगी के रास्ते होते हैं। दोस्तों बस एक इतना अच्छा फॉर्मूला दिया सर ने, क्योंकि सर ने कहा कि रोते थे हम सब लोग हैं, रोते हम सब लोग हैं, लेकिन हर एक का रोना अलग अलग है, हर एक का हंसना अलग अलग है, हर एक का बैठना अलग अलग है, हर एक का उठना अलग अलग है। से अलग अलग नेस की दुनिया है। इसी को परखो, इसी को समझो, इसी को जानो, यही है homeopathy. तो हमें लगा कि यार homeopathy बहुत डिफिकल्ट है, क्या करेंगे? सर ने कहा कि homeopathy समझने के लिए इंसान को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है।
अगर आप इंसान को समझ गए ना एक बार, तो homeopathy अच्छे तरह से समझोगे। और वही इंसान को अगर ट्रीट करना है, ठीक करना है, अच्छा करना है, तो होम्योपैथिक मेट्रामेडिका आनी चाहिए, समझनी चाहिए, फील करनी चाहिए। तो आज तक तो ऐसा था कि होम्योपैथिक मेट्रामेडिका समझी थी, जानी थी, लेकिन फील नहीं की थी। वो फील ऑफ मेट्रामेडिका है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, कहते हैं ना कि सर के बारे में बहुत कम लोगों को ये पता होगा कि सर ओनली मेट्रामेडिका में मास्टर नहीं थे। जैसे कहते हैं ना कि चलती फिरती मेट्रामेडिका यानी दुबे सर, ऐसा कहते थे, कॉलेज में कहते थे, बहुत सारे लोगों ने कहा। लेकिन मैंने जो सर को देखा, सर मेट्रामेडिका के मास्टर तो थे ही, लेकिन उनको जीवन का अंदाज बहुत ज़बरदस्त था। जीवन का अंदाज बहुत ज़बरदस्त था उनके पास। वो कहते थे कि हर एक उनका, उनका जो टीचिंग था, टीचिंग ऐसा डायरेक्ट नहीं था, सब कुछ टीचिंग इनडायरेक्ट था। कोई भी अगर ड्रग बताना हो तो स्टोरी बनाएंगे, फिलोसॉफी बतानी है तो उसके पीछे का माहौल बनाएंगे। स्ट्रॉन्ग फिलोसोफर भी थे वो। कभी-कभी हम जैसे डॉक्टरों को फिलोसॉफी का लेक्चर लेने के लिए घंटों बैठना पड़ता है, फिलोसॉफी पढ़नी पड़ती है, फिर फिलोसॉफी हम बताते हैं, क्योंकि इम्प्लीमेंटेशन नहीं ना लाइफ में। लेकिन दुबे सर को मैंने देखा कि उनके लाइफ में इम्प्लीमेंटेशन था फिलोसॉफी का भी। कभी भी अगर उनको हमने कुछ पूछा कि सर मेट्रामेडिका कैसे पढ़े, ऑर्गेनॉन कैसे पढ़े सर, रेपर्टरी नहीं समझती, कैसे करे सर, तो सर का बताने का तरीका कुछ ऐसा था कि महाभारत की रामायण की बातें बताएंगे और उन बातों में समझाएंगे कि कैसे आपको पढ़ाई करनी है। बहुत अच्छा किस्सा बताया, बताया उन्होंने, मुझे अभी भी याद है। महाभारत चल रहा था, युद्ध चल रहा था, अभिमन्यु, अर्जुन का लड़का जो था अभिमन्यु, उसको मारा गया कौरवों ने, और मारा गया। और चैत्ररथ नाम का जो कौरव था उसने अभिमन्यु मरने के बाद उसको मार दिया, बहुत मारा उसको, पांव से मारने लगा। जब ये बात अर्जुन को पता चली तब अर्जुन बहुत गुस्सा हो, अर्जुन को बहुत गुस्सा आया। अर्जुन और श्री कृष्ण कई दूसरी जगह पे थे और उस युद्ध में कहते हैं कि लाखों करोड़ों लोग मर भी गए। लेकिन दुबे सर का एक बताने का तरीका कुछ ऐसा था कि जब अर्जुन को पता चला कि अभिमन्यु मर गया है युद्ध में, तो उसका टेंशन नहीं था कि युद्ध है, मरने वाला ही है। लेकिन युद्ध के बाद, वो मरने के बाद अभिमन्यु को जो उसने लात मार के मारा ना, वो बहुत हर्ट हो गया अर्जुन। तो अर्जुन ने उसी टाइम कसम खाई, दूसरे दिन तक सूर्यास्त के पहले वो जो चैत्ररथ था उसको मैं खत्म करूंगा, अगर उसको मैं खत्म नहीं करूंगा तो मैं युद्ध भूमि छोड़ दूंगा। तो कौरव बहुत खुश हो गए कि अर्जुन ही मेन था ना उसका। तो दूसरा दिन चालू हुआ, सुबह सनराइज हो गया, युद्ध चालू हो गया, लेकिन चैत्ररथ को उन, उन लोगों ने छुपा के रखा था। चैत्ररथ छुपा के रखा था, चैत्ररथ को छुपा के रखा था, चैत्ररथ नहीं मिला। दोपहर हो गई, शाम हो गई, शाम होते होते आ गई, अभी सूर्यास्त होने वाला है। तो जैसे ही श्री कृष्ण ने अपना दिमाग चलाया कि पूरा उसका बोलते हैं बादल लाया उस सूर्य के सामने, वो सन के सामने बादल आ गए, बादल आ गए, और उनको लगा कि बादल आ गए हैं या उनको लगा कि सूर्यास्त होने वाला है, तो उन्होंने चैत्ररथ को बाहर निकाला। जैसे ही चैत्ररथ बाहर आ गया, श्री कृष्ण ने दूसरी टेक्निक किया कि बादलों को बोला कि जाओ, सूर्य बाहर आ गया। फिर श्री कृष्ण कहते हैं, हे अर्जुन, वो रहा सूर्य और यह रहा चैत्ररथ, मार दे इसको। आप सोचते होंगे कि ये स्टोरी मैं क्यों बता रहा हूँ। दोस्तों, इस स्टोरी के पीछे का मैसेज क्या है? श्री कृष्ण ने माहौल बनाया, बादलों का, बादलों का माहौल बनाया, इसलिए जिसको आना था बाहर वो आ गया, राइट ना। ऐसा ही लाइफ में हर जगह आपको माहौल बनाना पड़ेगा। अगर मेट्रामेडिका पढ़नी है, मेट्रामेडिका फील करनी है, माहौल बनाना पड़ेगा वैसे लोगों का, राइट ना। अगर आपको लगता है कि पेशेंट अपना ठीक होना चाहिए तो माहौल बनाना पड़ेगा, उसके अंदर की जो प्रॉब्लम्स है उसको निकालने का एक माहौल बनाना पड़ेगा। उसी को हम रैपो कहते हैं, उसी को हम टेक्निक कहते हैं, उसी को हम कम्युनिकेशन कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। जैसे सर के पास कोई सॉफ्टवेयर नहीं था, कंप्यूटर नहीं था, लैपटॉप नहीं था, लेकिन सर का दिमाग एक कंप्यूटर से भी बहुत बढ़िया था, बहुत बढ़िया था। सर का सिखाने का तरीका अफलातून, ज़बरदस्त। <clears throat> मैं तो पिछले 20 साल से प्रैक्टिस कर रहा हूँ homeopathy. हर एक दिन सर के नाम, हर एक दिन, हर एक मोमेंट, हर एक पेशेंट मैं सर के नाम पे देखता हूँ। जैसे अपने गुरुओं का आशीर्वाद हो ना पीछे अपने, तो डेफिनेटली वो केयर लेते हैं अपने पेशेंट की और अपनी भी। तो मैं बस ऐसा ही मानता रहता हूँ सर के, सर के लिए। दोस्तों, रहा सवाल मेट्रामेडिका का, जो मेट्रामेडिका सर सिखाते थे वो तो तरीका ही कुछ अलग था। मैंने कहा ना कि सर की ओपीडी एक जगह थी सॉल्ट लेक सिटी, जो सुबह मॉर्निंग में देखते थे उनके घर के बाजू में, और दूसरी ओपीडी थी मानिक तल्ला, बहुत उधर से आधा घंटा लगता था। तो कभी-कभी सर की गाड़ी में हम बैठते थे, हमको सर बिठाते थे गाड़ी में, तो हमें बहुत अच्छा लगता था कि सर की गाड़ी में बैठ रहे हैं। गुरुओं की गाड़ी में बैठना, गुरुओं के साथ रहना, गुरुओं के साथ खाना मिलना, गुरुओं के साथ चाय का कप मिलना, बहुत नसीब वालों का काम होता है। And I am very blissful कि मुझे सर के साथ चाय पीने मिली, सर के साथ खाना खाने मिला, सर के साथ घूमना मिला। Thank you, thank you God, you are given a teacher like Dubey sir, you given a guru like Dubey sir. जब गाड़ी में बैठते थे, सॉल्ट लेक सिटी से मानिक तल्ला तक आते थे, तो पूरे आधे घंटे की जर्नी थी, तो हम तरसते थे कि सर क्या बात करते हैं। तो कभी-कभी कोई साइकिल वाला आ गया है ना, तो कहते हैं अरे नक्समी का आ गया। कभी कोई सामने कोई लेडी आ गई, पल्सेटिला जा रही है। तो ये चलते बोलते सर का काम था ना, मेट्रामेडिका, मेट्रामेडिका सिखाने का तरीका ज़बरदस्त था।
एक बार क्या हुआ, वो एक, एक इंसिडेंट बहुत याद है मुझको। एक बार हुआ ऐसा, सर को एक फ़ोन आ गया, सर ने फ़ोन उठाया, कान को लगाया, हम्म, वो एकदम वो, वो अपने फिल्म इंडस्ट्री के अशोक कुमार पला पता है ना आपको, किशोर कुमार के भाई, सेम वैसे थे, उनका टोन वैसा था, उनका बोलने का तरीका वैसा था। अशोक कुमार को देखा और दुबे सर को देखा तो कोई अलग अलग नहीं लगा, ऐसा लगा कि जुड़वा भाई है क्या। तो ऐसा फ़ोन लिया, सर ने बोला क्या है, तो उधर से कुछ तो आवाज़ आ गया, हमें पता नहीं था। ठीक है, जाते जाते आ जाएंगे। तो हम बहुत एक्साइटेड थे कि हमें हमें एक पेशेंट देखने को मिलेगा। तो सर की गाड़ी में बैठ गए, सर ने दो चार मेडिसिन भी लिए अपने बैग में, बैग थी सर के पास। और जैसे ही अंदर गए, थोड़ा इधर उधर देखा और दवाई दे दी और हम बाहर निकल गए। हमारे दिमाग में पूरा एकदम कंफ्यूजन होने लगा कि यार homeopathy इतनी इजी कैसी है, हम ये homeopathy तो कॉलेज में भी करते थे, लेकिन ऐसा कैसा, सर देख रहे हैं और दवाई दे रहे हैं, ये स्पेसिफिक दवा दे रहे हैं क्या। तो जैसे हम ओपीडी में गए मानिक तल्ला में, तो सर को पूछा कि सर कैसे सर ये सब होता है, कैसे ड्रग दिया आपने ये। तो सर की लैंग्वेज में आपको बताने की कोशिश करूंगा, वो टिपिकल सर का लैंग्वेज। अरे बेटा, जब उस पेशेंट का फ़ोन आ गया ना, तो फ़ोन जैसे मैंने लिया, मैंने क्या कहा कि मैंने कहा कि बुखार है, कब से है? उसने कहा कि पाँच छः दिन से बुखार है। तो उसी टाइम मेरी ऐसी दवाई सिलेक्ट हुई थी जो बुखार पाँच छः दिन की रहने वाली है। होम्योपैथिक मेट्रामेडिका में बहुत सारे ड्रग है, हज़ारों ड्रग है, लेकिन उनमें से चार पांच ड्रग निकाले थे सर ने। बस वो चार पांच ड्रग लेके मैं चला मेरे दिमाग में। जैसे ही दरवाजा खुला, देखिए आगे की लैंग्वेज, जैसे ही दरवाजा खोला, दरवाजे ने आवाज कर दिया कर। क्या किया, दरवाजे ने आवाज कर दिया कर। तो मैंने, मेरी आंख ने उस पेशेंट को देखा, तो पेशेंट जो बिस्तर पे बैठ पड़ा था ना, वो उस एक पैर उस, इस तरफ था, हाथ इस तरफ था, तकिया इस तरफ था, गदी इस तरफ थी। तो आंखों ने वो देखा, जैसे कर आवाज आया ना तो पेशेंट हिल गया। हाँ सर हिल गया, बराबर है, हमने भी देखा। फिर आगे आगे चला गया तो पेशेंट को देखा तो पेशेंट का पैर इधर था, हाथ इधर था, सब बिछड़ गया था। हाँ सर हमने भी देखा। उसके थोड़ा आगे जाके देखा तो क्या देखा कि उसकी, उसका जो डोर जो है ना नीचे आया है आ करके, टंग बाहर आ गई है, वो भी देखा। हाँ सर देखा। किसने देखा? आंखों ने देखा। देखो जब हम पेशेंट देखने जाते हैं ना दोस्तों, बच्चों, ऐसे सर कहते थे, बच्चों जब हम पेशेंट देखने जाते हैं ना, बच्चे नहीं कहते थे, गधे कहते थे हमें। अरे गधो, जब पेशेंट देखते हो ना तो ऐसा देखो, दरवाजा खुला ना, आवाज आई कर, उसने कान ने सुना। हमारा भी कान काम करना चाहिए। जब हमारा कान काम कर रहा है ना तो आवाज आई तो पेशेंट रेस्टलेस था, वो आंखों ने देखा, आंखों ने देखा पेशेंट रेस्टलेस है। और जरा पैर आगे गए और आंखों ने देखा पेशेंट की जॉ नीचे है, आंखों ने देखा। टंग बाहर आई है, आंखों ने देखा। नाक का कुछ काम था ना, नाक सूंघ रही थी उसी टाइम, नाक सूंघ रही थी, नाक ने भी ऑफेंसिव स्मेल महसूस किया, राइट ना। देखो, कान का काम कान कर रही थी, आंखों का काम आंख कर रही थी, नाक का काम नाक कर रही थी। थोड़ा बहुत काम बचा था मुंह का, वो मैंने पूछा कब से बुखार है, तो उन्होंने कहा कि छः सात दिन से है। क्या हुआ था छः सात दिन पहले? तो उन्होंने कहा दस पंद्रह दिन में थोड़ा बिजनेस लॉस हुआ था, बहुत टेंशन आया था, बस हो गई रेमेडी। हर एक पेशेंट को पूछना जरूरी नहीं है, ऑब्जर्वेशन अपने सेंसेस के साथ करना है, यही homeopathy है। ये सर ने सिखाया। आंखों का काम आंखों को करने दो, कानों का काम कानों को करने दो, नाक का काम नाक को करने दो, और आपका मुंह थोड़ा बंद रखो, दिमाग की दरवाजे ऑटोमेटिक खुल जाएंगे। ये सर का तरीका था। Observation has great value in homeopathy, ये दुबे सर से सीखा हमने। जैसे हम केस टेकिंग लेते हैं ना, साइमल्टेनियसली ऑब्जर्वेशन करते रहो, करते रहो, करते रहो, आपको रेमेडी मिल जाएंगी। ये थे मेरे Dubey sir. Dubey sir, thank you very much, thank you very much sir. आपने जो नज़र दी हमको पेशेंट को देखने की, माइंड ब्लोइंग। क्या थे दुबे सर? जैसे है वैसे देखो पेशेंट को, जैसा है वैसा देखो, ऊपर से देखो, नीचे देखो, जैसा है वैसा देखो, मिक्स मत करो, पोल्यूट मत करो। ये थे दुबे सर। दोस्तों, हम लोग दुबे सर का किताब तो पढ़ते हैं फर्स्ट ईयर से लेकर इंटर्नशिप, लेकिन मुझे ये समझता नहीं है कि टीचर लोग दुबे सर का किताब पढ़ने को क्यों नहीं कहते। मुझे तो देखिए दोस्तों, मैं आज की डेट में कहता हूँ, बहुत अभिमान से कहता हूँ, I am a homeopath. बहुत अभिमान है मुझको इस चीज़ का, क्योंकि homeopathy ने जो आज मुझको दिया बीस साल में, बहुत कुछ दिया, नाम दिया, काम दिया, पैसा दिया, गाड़ी दिया, बहुत कुछ दिया। ये सब का फाउंडेशन दुबे सर है, दुबे सर का किताब है। मुझे लगता है कि हर एक टीचर, हर एक स्टूडेंट, हर एक डॉक्टर दुबे सर का किताब पढ़ता है, लेकिन फिर भी दुबे सर को क्यों कहते हैं स्टूडेंट को दुबे सर का किताब मत पढ़ो। दुबे सर का जो किताब है ना, वो किताब नहीं है, वो नोट्स है सर के, वो सर के नोट्स है। सर ने नोट्स बन के निकाला, नोट्स लिख के वो सब किताब के नाम से निकाला। उस किताब में क्या है देखिए, सबसे इजी मैटर है। उस किताब में कहा है कि कोई भी ड्रग है तो उसका इंट्रोडक्शन दिया है अच्छे से। दूसरी बात की कि स्पेयर ऑफ एक्शन किसी किताब में नहीं दी, उसमें दिया है स्पेयर ऑफ एक्शन। फिर सेकंड दिया है गाइडिंग सिम्टम्स, जो कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम होते हैं उसका, आ, उसके स्टेप बाय स्टेप दिया है गाइडिंग सिम्टम का। फिर बाद में पर्टिकुलर भी कहा है, और लास्ट लास्ट में मोडेलिटी के बारे में कहा है, और आगे जाके रेमेडी रिलेशनशिप के बारे, बारे में कहा है।
एक ड्रग की इंफॉर्मेशन जो दी है सर ने, ऐसी कोई भी किताब में इंफॉर्मेशन नहीं है। मैं नहीं कहता कि कोई किताब अच्छा है, सब किताब अच्छे हैं, सब बुक अच्छे हैं, लेकिन दुबे सर का जो बुक है, it is a content of Kent, Kent sir, Boenninghausen, Chatterjee, Chaudhary, ये सब किताबों का, एलन्स की नोट, वो सब किताबों का मिश्रण है। और एक बात मैंने आपको कहना, कहना, कहना चाहता हूँ, दुबे सर जो थे ना, he is the student of doctor B K Bose. Doctor B K Bose के स्टूडेंट थे और doctor B K Bose is the student of doctor J T Kent. Directly indirectly Dubey sir doctor Kent के स्टूडेंट थे। वो जैसे सिखाते थे वैसे ही सिखाने का उनका प्रयास था। दोस्तों, इंपॉर्टेंट बात यह है कि किताब कौन सा पढ़ रहे हो that is not important, उस किताबों में से आपको कितना समझ में आया है that is very important. Dubey sir कहते थे हमेशा कि मेट्रामेडिका फील करनी है, मेट्रामेडिका को इम्प्लीमेंट करना है। मेट्रामेडिका ऐसी चाहिए कि जैसे इंसान आता है तो समझना चाहिए, इंसान बैठता है तो समझना चाहिए, इंसान देख, इंसान देखता है तो भी समझना चाहिए कि इसके अंदर कौन सा ड्रग है। वो थे मेरे दुबे सर। दुबे सर थोड़े से सीधे साधे थे, एकदम सही इंसान थे, एक अपने डायरेक्शन में चलने वाले इंसान थे। उनको ये सब बड़ा बड़ा दिखाना, बड़ा बड़ा बोलना, ये कुछ मुझे नहीं लगता उनको कुछ आता था ऐसा। बस अपने काम के लिए ही वो फेमस थे। जिन जिन डॉक्टरों ने दुबे सर के पास जाके ट्रेनिंग लिया है, उनका, उनको असेस किया है, they are the luckiest guy in this world. उसमें से मैं एक लकीएस्ट गाय हूँ। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं दुबे सर के बारे में कहता हूँ, उनमें एक ऑथेंटिसिटी जो थी ना, बहुत ही ज़बरदस्त थी। कभी-कभी हमको सवाल आते थे कि सर हमें ऐसा सवाल है, हमें ऐसा सवाल है, तो एक पोलाइटली बोलते थे कि इस सवाल का जवाब मैं नहीं दे सकता। एक छोटा सा ये था एलएम पोटेंसी जो हम यूज़ करते हैं अभी, एलएम पोटेंसी सर हमेशा यूज़ करते थे, लेकिन सर कहते थे कि एलएम पोटेंसी मेरे से भी अच्छा डॉक्टर दे करके है, वो बहुत अच्छा आपको समझाएंगे। तो वो फ़ोन करते थे डॉक्टर दे को, डॉक्टर भोलानाथ चक्रवर्ती सर को, डॉक्टर अधिकारी को, मेरे बच्चे आ रहे हैं वहाँ पे, उनको ज़रा उनके प्रॉब्लम्स के सोल्यूशन दे देना। ये थे दुबे सर, इगोइस्टिक नहीं थे, मेरे को ही आता है, मेरे, मेरे, मेरे अलावा किसी के पास जाना ना, ऐसा नहीं था दुबे सर में। दुबे सर में बहुत ही फ्लेक्सिबिलिटी थी। डॉक्टर देव सर के पास गए, एलएम पोटेंसी सीखी। डॉक्टर भोलानाथ चक्रवर्ती सर के पास गए, केस टेकिंग का पैटर्न सीखा। डॉक्टर अधिकारी सर थे, उनके उनके से सीखा। एनआईएच इंस्टीट्यूट था जहाँ पे सर का होल्ड बहुत था, उन्होंने वहाँ पे भी फ़ोन करके बताया था maharashtra के बच्चे आए हैं, उनको थोड़ा सिखाना। तो वहाँ पे डॉक्टर भी हमको अच्छे से सिखाते थे। मैं उन सब डॉक्टरों को मेरी तरफ से एक बहुत अच्छा नमस्कार करता हूँ, बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ उनका। दोस्तों, जैसे मैंने कहा कि वीडियो के पहले शुरुआत में कहा था कि एक वेबिनार सीरीज चालू करने वाले हैं, अ, 16 जून से स्टार्ट करेंगे, हफ्ते में 2 बार होगा, टाइमिंग दोपहर का 3 से 4 बजे तक होगा, लिमिटेड सीट्स होंगी उसमें। और मेरी पूरी कोशिश है कि दुबे सर के स्टाइल में मेट्रामेडिका सिखाने की पूरी कोशिश करूंगा। बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे ही, जैसी मेट्रामेडिका है वैसे ही इंसानों को देखने की प्रैक्टिस हम इस वेबिनार सीरीज में करेंगे। डिटेल्स और फ़ोन नंबर नीचे दिए हैं, उनको फ़ोन करके आपकी एडमिशन आप ये कर सकते हैं। 10 लेक्चर होंगे, 10 लेक्चर होंगे, 10 आर होंगे मेरे साथ। तब तक जुड़े रहना हमसे। हम, हम जैसे मैंने कहा कि पढ़ने लिखने से अच्छा है पढ़ते लिखते रहो। दोस्तों जाते जाते एक फॉर्मूला बताऊंगा आपको। क्या है फॉर्मूला? दुबे सर ने ही कहा है, लाइफ में कभी भी प्रॉब्लम आया ना, लाइफ में कभी भी प्रॉब्लम आया, चाहे वो पर्सनल प्रॉब्लम हो, चाहे घर का प्रॉब्लम हो, चाहे, अ, अपने प्रैक्टिस का प्रॉब्लम हो, ये 3 एफ को नहीं भूलना, ये 3 एफ को नहीं भूलना, ये 3 एफ के साथ रहना, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। क्या है एफ? एक, फेस इट। पहला एफ क्या कहता है? फेस इट। दूसरा एफ कहता है फाइट इट, और तीसरा एफ कहता है फिनिश इट। ओके, तो दोस्तों 3 एफ ध्यान में रखना। और इसी के साथ मैं एक बार फिर से मेरे टीचर, मेरे गुरु Dubey sir, S K Dubey sir, एक उनको मैं, अ, दिल से प्रणाम करता हूँ। और मैं, अ, चाहता हूँ कि मेरे होम्योपैथिक जो जूनियर डॉक्टर्स हैं उनको दुबे सर पता नहीं होंगे, क्योंकि उनका किताब ही आपको पता है, लेकिन उस किताब में बहुत डेप्थ है। डेफिनेटली आप पढ़ते रहो। एक की, एक कहते हैं ना, एक डायरेक्शन देने का काम करता है वो किताब। ओके, तो हम लोग मिलेंगे अपने आने वाले इवेंट को, वेबिनार्स को, मेटामेडिका सिखाऊंगा आपको। हम्म, तो अब मैं आपका बहुत बहुत थैंक यू आपको, आपने मेरे को इतनी देर से सुना, मेरे सर के बारे में सुना, वेबिनार के बारे में सुना। मिलेंगे, खुश रहिए, बहुत मस्त रहिए। नमस्कार।